निकासी नाले पर केन आजाय स्कब्जों और जंगली बूटी कारण बन सकती हैं बार की स्थिती शहर निवासियों की तरफ से प्रशासन से प्रभावी कदम उठाने की मांग टांडा से श्री हर्गो बिंद पूर रोड को जाती लिंक सड़क के साथ साथ टांडा शहर से काली वई तक बरसाती पानी की निकासी के लिए बरसाती नाला बना हुआ हैं जिस पर लोगों ने नाजायस कब्जे किये हुए हैं और जंगली बूटी के कारण पानी का व्यानब बंद हो गया हैं और नाले को जगा जगा से बंद कर दिया गया मैं साथ का परतान शिरी देजरा जी बिंदी करना के जो लक्की पेरस दे कोलो नाला पक्के बोलता के जंदा है उदा परशाशन नों दसने जलने अपना के अज बिलकुर नाला परहापय का आदे बूट के नाल लोगों ने इस नाले ते कबजा भी किता हुए हैं ये बहुत तोफान आरे ने किसे वक्त में इद्धर भी आ सकता है ये जाननी जाने माली कोई नुक्सान हो जानदा है इदा परशाशन जुम्यवार होवेगा क्योंकि बहुत माड़ा हाला नाले दा इदे कारण को शैर देविच कि सिंगला पार इदे निर्दीक एक बहुत पर बहुद इदा है ऐट पर शोंसान हिसां जुम्यवार होवेगा और मुर्दे क्लेप आदा क्योंकि भी लिदा पाइं लिधा प्रसांतर करें ये पाणी सारा ही मियानी ज्यटांदा है तो देदा थे प्रशाशन नो फिर मैं कहना बिल्कुल है तो त्यान करें अपनी अख्खाँ खोड़ के कामकार्ण कोई भी जानी माली नुक्सान होया इदा प्रशाशन ही जुम्यवर होगा जय है मैं टांडा शेयर नो अपने प्याना प्रामानों तो वीरन बचाओं दिखातरे बेंती करता है कि जरूरी जल्द तो जल्द ये नालेदी सफाई कराई जावे और सिम्रा पारिदे लागे जड़ा है गयावा पुली नो भी साब कराई जावे कोई भी नर्सान हो सथा है क्योंकि मेरे शेयर वासिहन, मेरे पैनबराहन, मैं साबका परदान, नगरपार का उर्मट टांडा, शिरी द्वेजरा जी तो अड़े मरे हाथ जोर के बेंती करता है ये तो जरूरी द्यान करके इनों सफाई कराई जबे तानवाद देश विदेश टीवी के लिए होशियार पूर से जस्परीट सैनी की विशेश रपोर्ट झाल झाल